गुद मॉर्निंग स्टुडेंट्स, वेलकम टू किर्स मिलेनियम स्कूल, क्लास LKG, सब्जेक्ट मैस तो बच्चों आज हम, what comes after, before, in between एक साथ पढ़ेंगे, आपको पता है, after means क्या होता है बाद में, before means, पहले, between means, बीच में आज हम, तीनों को एक साथ पढ़ेंगे, पहले हम पढ़ेंगे, after तो यहाँ पर हम दिखेंगे कौन से नमबर लिखा है, 152 152 के बाद, 153 Next, 179 179 के नमबर, 180 Next, 196 196 के बाद, 197 Next, 199 199 के बाद, 200 Next, 180 180 के बाद, 181 Next, 164 164 के बाद, 165 अब हम यहाँ पर, before पढ़ेंगे यहाँ पर हम दिखेंगे कौन से नमबर लिखा है, 199 199 से पहले, 198 Next, 159 159 से पहले, 158 Next, 200 200 से पहले, 199 Next, 167 Next, 167 167 से पहले, 166 Next, 182 182 से पहले, 181 Next, 179 179 से पहले, 178 अब हम पढ़ेंगे, between तो यहाँ आपर हम देखेंगे, कौन से नमबर लिखा है, 160 और इधा, 162 तो इन दोनों के बीच हों कौन से नमबर आता है, 161 Next, 198 और इधा, 200 198 और 200 के बीच में, 199 Next, 171 और इधा, 173 171 और 173 के बीच में, 172 Next, 189 और इधा, 190 इन दोनों के बीच में, कौन से नमबर आएगा, 190 Next, 155 और इधा, 157 इन दोनों के बीच में, कौन से नमबर आएगा, 156 Next, 169 और इधा, 171 इन दोनों के बीच में, कौन से नमबर आएगा, 170 तो बच्चों, ये बरक आपका अपनी मैस की नोटबूक में करना है और अच्छी से प्रेक्टिस करनी है, थांक्यू